प्रियर विद्याठ्यूं एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमाई योट्यूब चैनल हिंदिग्यान पर इस वीडियो के माध्यम से हम यूपी बोर्ड के उन सभी छात्रों को यह अगध कराएंगे कि किस तरह के बदलाव इस बार यूपी बोर्ड में हुए हैं यूपी बोर्ड में क्या-क्या बदलाव स्विकार किये गए हैं और क्या-क्या बदलाव किये जा रहे हैं इस वीडियो को देखकर आपको पता चलेगा साथ ही आप इस वीडियो के माध्यम से ये समझ पाएंगे कि 2021-22 के सत्र में क्या आपको 100% कोर्स पढ़ना है या 70% कोर्स पढ़ना है या क्या-क्या निर्देश हैं क्या-क्या रूल बनाए गए हैं अगर आप लगातार न्यूजपेपर पढ़ना होंगे तो हर दिन नियूजपेपर में कुछ न कुछ यूपी बोर्ड में हो रहे बदलाओ के बारे में जिक्र किया जा रहा है वो जिक्र कितना ज्यादा सही है क्या उसे बोर्ड की तरफ से स्विक्रिती प्रदान है या वो रूल सही है या गलत है इन सारी चीज़ों को हम इस वी चीज़ पर भी हम जिक्र करेंगे कि 2021-22 के सत्र में यूपी बोर्ट का जो रूल है वो किस तरह का होगा यानि 100% कोर्स आपको पढ़ाये जाएंगे या 70% कोर्स पिछले साल की भाती पढ़ाये जाएंगे यह सारी चीज़ें हम देखते हैं इस वीडियो के माथ हमसे तो देख नहीं है कि हम किसी न्यूज़ पेपर के माध्यम से या किसी ऐसे चोटे मोटे न्यूज़ के द्वारा इस वीडियो को बना रहे हैं बलकि यह यूपी बोर्ट के ही जो भी सुझहाव दिये गये हैं या जो भी मेटिंग के द्वारा एक उनका निर्णे लिया गया है उसके अधार पर हम इस वीडियो को बना रहे हैं देखिए यूपी मोट के द्वारा एक प्रस्ताव पारित किया गया था कि देखिए यहां पर आपको 14 अगस 2021 का एक पत्र है कि प्रेशक सचीव माधमी सिच्छा परिशत उत्तर प्रदेश प्रयागराश सेवा में समस्त मंडलिय समस्त मंडलिय सिच्छा निदेशक उत्तर प्रदेश समस्त जिला विद्याले नेरिषक उत्तर प्रदेश को संबोधित करते हूए यह पत्र लिखा गया है कि या लिखा गया है पत्रांक माधमी सिच्छा परिशर 2011-103-2021-22-70 के लिए देखिए विशय इसमें क्या चीज का जिक्र है सैच्छिक सत्र 2021 है तू एकेडमिक केलेंडर यानि एकेडमिक केलेंडर का मतलब है कि आपकी जो सिच्छन है यानि सैच्छिक कारी है उसके क्या कब किस समय होगा इस सारी चीजों का जिक्र इस पत्र में आपको देखने को मिलेगा का निर्धारन किये जाने के संबद में। है कि सैक्षिक पंचांग के अनुसार मात्मिक विद्यालों में सैक्षडिक एवं पाठ्य सहगामिक गतिवीद्यों का सम्यक संचालन कराना सुनिश्चित करें। देखे इस पत्र में यह बात कहा गया है कि जो 2021 और 22 का एकेडमी कलेंडर इसमें सहलगने किया जा रहा है यानि जो भी निर्देश दिये जा रहे हैं। उसी के अधार पर माध्मिक विद्यालों में आपका सैच्षिक कारिय कराया जाए। इसके साथ ही इसका परिवेच्छण एवं अनुस्रवन भी किया जाए। सहलगनक उप्तवक्त भवदिय दिव्यकांत सुक्ल जो की सचीर हैं और यह जो पत्र है वो 14 अगर 2021 का है। अब देखिए इसमें बहुत सारी साई चीजे दी गई है। इसको हम प्रिश्टांग संख्या वगरवगर सूचना आवस्यक कर आई है तू प्रेशित किया जा रहा है इन सबी चीजों को तो इसका हम जिक्रे नहीं करते हैं। बहुत जादा उप्योगी नहीं है। जो उत्तर प्रदेश राशन सेवा में सिछा निदेशक माध्मिक एवं सändern्परदेश लखनो मां मी शिच्छा अनृभाक साथ दिनांग 14 अगर 2021 कि दिन ils ao 21 2020 को ही पत्र का जिक्र है। क्या है विशे इसमें भी 2021 22 के जाने के संबन्ध में जो भी शूचनाहें दी गई है उसके बारे में कहा गया है देखे क्या सहलगन है इसमें महोदे उपर्युक्त विश्यक सचीव मादमिक सिच्छा परिशद उत्तर प्रदेश प्रयागराज के पत्र संख्या मादमिक सिच्छा परिशद सोथ 1165 दिनांग 13 आंट 2021 का संदर गरहन करने का कश्ट करें जिसके द्वारा सेच्छिक सत्र 2021 हे तू एकेडमिक कैलेंडर उपलब्द कराते हुए अनुमोदित के जाने की विवस्था की गई है दूसरा इसमें जो जिक्र है कि इस संबंद में मुझे यह कहने का निदेश हुआ है कि उक्त पत्र द्वारा प्रेशिस सेच्छिक सत्र 2021 हे तू एकेडमि कैलेंडर उनुमोदन उप्रान सहलगन कर आवश्य कारवाही हे तू प्रेशित है भवदिय और आधना शुकला अपर मुख्य सचियू आगे देखते हैं क्या-क्या इसमें निर्देश दिये गए हैं देखे सिच्छण कारे के लिए कहा गया है पहला पॉइंट में कि वीव प्रेशाओं का संचालन कि यानि कि विद्यार्थी जब स्कूल जा सकेंगे भौतिक रूप से यानि फिजिकल अपने आपको प्रेजेंट कर सकेंगे क्लासेज में तो वो 16 अगस्ट 2021 को निर्दारित किया गया था अर्दवासी परिच्छा की प्रेवगात्मक यानि नवंबर के सेकेंड विक में होगा अब तीसरे पॉइंट में जिक्रे किया गया है कि अर्दवासी परिच्छा की लिखित परिच्छा का आयोजन मासिक सायचिक पंचांग में 15 नवंबर तक सभी विशेयों के पढ़ाने हितू निर्धारित किये गए पार्ठिक्रम क आधार पर नवंबर 2021 के 33 सब्ता में आपका जो अर्दवार्सी परिच्छा यानि हाफियरली एक्साम है वो आपका कराया चाहेगा पर एक चीज और सहलगने किया गया है कि मासिक सेचिक पंचांग यानि कि उत्तरप्रदेश मादमिक सिख्छा परिच्छत यानि जो यूप उन सबी से अन्रोज भी किया गया है कि 15 नमंबर तक वो जितने भी विशय के पार्टे क्रम नरधायत किये गये हैं उसके आधार पर पढ़ा लें और पूरा कर लें क्योंकि हाफियरली एक्जाम जो होगा लिखित परिच्छा प्रैक्टिकल तो आपका नमंबर के दूसरे स सब्ता यानि नमंबर के सेकंड विक में हो जाएगा पर आपके तीसरे सब्ता में आपका हाफियरली एक्जाम करा दिया जाएगा देखिये चौथे पॉइंट में कहा गया है कि अर्धवासिक परिच्छाओं के प्रापतांकों को मादमिक सिच्छा परिश उत्तर करना देना नहीं है तो देखिए इस बार जो कुरोना महामारी की वज़र से प्रमूट करना पड़ा तो उसमें बहुत साई दिक्कति आ रही थे तो ऐसा ही कभी कोई अगर घटना घटती है या किसी प्रकार की बाधा आती है तो आपको अगर प्रमूट करना पड़े चुक करके रखता है हो सकता है उसको भविश्य में कभी जरूरत पड़े तो उसके आधार पर नमबर दे सके तो चौथा पॉइंट जो है वह आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि देखिए कहा गया है कि अर्दवार्सी परिच्छा के प्राप्तांकों को मा प्यर्ली में आप जितना भी अंक प्राप्त करेंगे उसे उत्तरप्रदेश मादमी सिच्छा परिश्रत के वेवसाइड़ पर अप्लोड करना है यानि कि आपके जो हाफ प्यर्ली के अंकों गे सारे सब्जेक्ट के उसे भी UP Board के वेवसाइड़ पर अप्लोड किया किती थी कच्छा 9 10 11 एवं 12 हेतू 15 जनवरी 2022 निरधायत की गई है यानि सभी क्लासेज जो आपकी चलेंगी क्लास 9 10 11 और 12 की वो सारी क्लासेज की ओनलाइन है कि ओनलाइन मतलब कुछ चीज आप PDF भेजना चाहते हैं जो भी चीज़ें और आफलाइन क्लासेज तो सिलेबस है उसको पूरा आप कर लेंगे कब 15 जनवरी 2022 को आपको पूरा कर लेना है सारे आपकी जितने सिलेबस हैं आगे दिया गया है कि छटफे पॉइंट में कि प्रीबोट की प्रेवगात्मक परिच्छाओं का आयोजन 24 से 31 जनवरी 2022 को निरधायत किया गया है यानि प सात्वा पॉइंट दिया गया है कि प्रीबोट की लिखित परिच्छा कच्छर 9 एवं 11 की वार्सी ग्री परिच्छा का आयोजन यानि प्रीबोट की लिखित परिच्छा जो 9 और 11 प्रीबोट की लिखित परिच्छा यानि 10 और 12 का प्रीबोट जो होता है उसका रिटे नि कम्प्लीट करना है अगला देखिए पॉइंट है कि प्री बोर्ड परिच्छा के प्राप्तांकों तठा वार्सिक ग्री परिच्छा के प्राप्तांकों को मादमी सिच्छा परिशत उत्तर प्रदेश के वेवश्राइट पर अप्लोड करना है प्री बोर्ड और वार्सिक ग् तक हो जाना चाहिए. अब देखें, नौह आव जो प alot więc है, उसमें दिया गया है कि बोड की प्रयोगात्मक परिछाओं का आयोजन, यानि बोड के जो भी छात्र है 10 अर 12 ने, वो बोड के प्रयोगात्मक परिछाओं का जो आयोजन है वो फरवड़ी बोट परिच्छा का आयोजन मार्च 2022 के चतुर्थ सब्ता में यानि मार्च के चौथे सब्ता में बोट परिच्छा का आयोजन किया जाएगा ग्यारहवा आपका पॉइंट दिया गया है आगामी सैक्षिक सत्र दो हजार बाइस तेज के प्रारम किती थी यानि आने वाला जो आपका सैच्छिक सत्र दो हजार बाइस और तेज़ उसका प्रारम करने कीती थी है वो अप्रेल दो हजार बाइस से है जो की हरमेसा होती थी कोरोना के वज़से इस बार लेट हुआ है अब देखें नोट कुछ दिया गया है कि उपरियुक्त तितियां भारत सरकार तथा उत्तर प्रदेश सरकार दोरा कोवीड-19 महामारी के संबंध में जारी किये जाने वाले तिसा निर्देशों के अधीन होंगी कोवीड-19 के दिश्टिगत विल्यालों में पठन-पाठन हेतू समय का निर्दायन के संबंध में सक्षम अस्तर से आदेश निर्देश के जा सकते हैं देखिए जो भी तितियां उपरियुक्त बताए गई है या जो है भारत सरकार और उत्तर प्रदेश के द्वारा जो भी संबंध मतलब सहमती के साथ जो भी यह चीजें जारी कि गई है इसे आपको आवस्यक रोब से लेना है और इसके अधीन ही इन निर्देशों का पालन क करते हुए आगे बढ़ना है ठीक है आगे देखिए सामान निर्देश क्या दिये गए हैं सामान निर्देश जो की बहुत जादा महत्यों पूर्ण है एककर के पॉइंट लगातार निउस्पेपर में आ रहे हैं यहां पर हम उन सभी सामान निर्देश को एक ही वीडियो मे आपको बता रहे हैं जो की सामान निर्देश आपके लिए बहुत जादा उपयोगी होंगे क्या-क्या सामान निर्देश दिये गए इस पर भी हम चर्चा करते हैं देखिए समस्त निर्देशों के पालन में कोविड-19 की सुरच्छा मानकों का पालन सुनिश्चित किया जा जा है कि जन सामान ने को जनकारी प्रदान करने के लिए उक्त एकेडमिक कलेंडर को जिला विद्याले निरिच्छग सैयुक्त सिछा निदेश रग माध्मीक सिच्छा परिश्द उत्तरप्रदेश प्रियाग राच एवं माध्मीक सिच्छा निदेशाले की वेबसाइट पर भी अप्लोट किया जाए या जो कैलेंडर है एकेडमिक कैलेंडर इसको उत्तर प्रदेश माद्मी सिच्छा परश्रत की वेवसाइट पर अप्लोट किया जाना अम सुनिश्चित किया जाए यह बताये गया दूसरे पॉइंट में देखे क्या कहा गया है ओनलाइन या जिसमें प्रात्ना होगी तथा सिक्षकों एवं विद्यार्थियों द्वारा आज का सुविचार प्रस्तुत किया जाएगा। जिसमें प्रात्ना सबा का आयोशन किया जाएगा। जीवन में मुल्यों का महत्व हो या राष्ट भक्ति या चरित निर्मा ऐसे किसी भी टॉपिक पर वो अपने विचार को प्रस्तुत करेंगे। उसी प्रात्ना सबा में। अब कहा गया है प्रतेग पक्ष में या एक पक्ष जो होता है वो 15 दिन का होता है तो प्रतेग 15 दिन में आप कह सकते हैं कि यूपि बोर्ड ने ये कहा है कि या तो कोई अस्थानिय प्रशासनिक अधिकारी को आप बुलाईए स्कूल में या किसी पुलिस अधिकारी को या किसी डॉक्टर को या इंजिनियर को या बैंक के किसी अधिकारी को या सेवा नियोजन अधिकारी या किसी भी उद्यमी या कोई भी प्रतिष्ठित महानुभाव जो कि अच्छा करता है और एक आधर्श प्रस्तुत कर सकता है अपने आपको तो ऐसे लोगों को आमंत्रित किया जाए और उनकी जो विचार है वो विद्यार्थियों को सुनाए जाए चौथे पॉइंट में देखिए क्या दिया गया है चौथे पॉइंट में दिया गया है कि पाठ्थे क्रम की पूर्ति हे तुम विद्याले अस्तर पर भौती कच्छाओं के साथ साथ ऑनलाइन कच्छाओं का भी संचालन किया जाए तथा इसकी समय स्राणी विद्यार्थियो को समय से उपलब्द करा दी जाए देखे चौथी पॉइंट में कहा गया है कि विद्याले अस्तर पर जो ऑफ्लाइन क्लासेज है भूती कच्छाओं यानि की फिजिकली जवाब प्रेजेंट हैं क्लासेज में तो इसके साथ साथ ऑनलाइन क्लासेज का भी संचालन किया जाए और जो ऑनलाइन क्लासेज की समय सारणी है यानि टाइम टेबल है उसे भी बच्चों को बलब्द कराया जाएं आगे देखिए डिडी यूपी ई विद्या एवं स्वेम प्रभापर कच्छावार प्रस्तारित होने वाले कारिक्रमों की विस्तित समय सारणी के दिशान निर प्रिथक से जारी किये जाएंगे प्रिथक मतलब होता है अलग से पाश्वा देखिए देखिए क्या कहा गया है पाथ्य पुस्तक के दिख्चा पोर्टर पर इबुक्स के रूप में मात्मी सिच्छा परिशत उत्तर प्रदीश प्रयागराज की वेबसाइट पर लिंक के रूपने उपलब्ध है यानि आपके जो ई-book है यानि इंटरनेट पर आप अपने ही बुक को डाउनलोड कर सकते हैं उसका जो लिंक है वो उत्तर प्रदेश प्रयागराज की वेबसाइट पर उपलब्ध है जहां से पुस्तकों को विद्यारतियों द्वारा डाउनलोड क दिया जा सकता है अगर आप मालेजे कि इस समय बुक नहीं ले पाए है तो आप जाएंगे और उत्तर प्रदेश मादमिक सिछा परश्रत की जो वेबसाइट है उस पर जो भी लिंक दिये गए हैं आपके ई-book को डाउनलोड कर सकते हैं साथ ही इसके बाद निर्देश दिया गया है कि इसके अत्रिक्त अन्य सिछर सामगरी दिक्षा पोर्टल एवं यूटूब पर लिंक से माध्यम से वेबसाइट पर उपलब्ध हैं यानि दिक्षा पोर्टल और यूटूब पर भी जो भी क्लासेश चल रही थी आपकी जैसे स्वयम प्रभा चैनल पर इविद्य इलेवन इविद्या नाई ये सारे चैनल यूटूब पर आप सर्च करेंगे वहां पर भी क्लासेश आपको ब्लब्ध कराई जा चुकी हैं अगला जो नर्देश दिया गया है वो दिया गया है कि सिच्छक ऑनलाइन या ओफलाइन सिच्छण के माध्यम से विविन प्रयोगात्मक कारे एवं प्रोजेक्ट कारी को संपन कराएंगे एवं दिख्छा पोर्टल यूटूब वाट्सअप एवं अन्य पोर्टलों पर अध्यन सामाग्रियों के लिंक के माध्यम से पाठ्य वस्तु छात्रों हेतु उपलब्ध कराएंगे यानि जो भी सिच्छ बोड के वाट्सअप या यूटूब है या कोई अन्य पोर्टल जैसे दिख्छा पोर्टल है इसके माध्यम से जो भी लिंक प्रोवाइट की गई है उससे साहता लेकर पाठ्य वस्तु जो भी है यानि कि उसका जो भी आपको study material है वो छात्रों को उपलब्ध कराएंगे सि प्रभावी रूप से लागू किये जाने के निमित जीला विद्याले निरिचक, वेबिनार्स तथा उनलाइन ट्यूटोरियल के माध्यम से प्रधानाचारियों को प्रशिच्चित करेंगे, तद उपरान प्रधानाचारी अपनी संस्था के सिच्चकों को यानि प्रधानाचारे के लिए कि ओनलाइन सिच्छर को प्रभावी बनाने के लिए जो भी नेमित यानि नामित किया गया होगा जिलावी द्याले निरिचक को वेबिनार और या ओनलाइन टुटोरियल के माध्यम से प्रधानाचारे को प्रसिचित करेंगे और उसके बाद ज अंचिप्त करते हुए पार्ठिक्रम को गत्वर्स की भाती 30% तक कम करके मादमिक सिच्छा परिशत की वेवसाइट पर अपलोट कर दिया गया है। सत्तर प्रतिसत कोर्स पढ़ाए जाएंगे तो नौवे जो पॉइंट है वो उसमें जो निर्देश दिये गये हैं नौवा उसमें एकदम असपस्ट रूप से यह बता दिया गया है कि उत्तर पे दिश मादमिक सिच्छा परिशत परियागराज द्वारा पार्ठिक्रम को जो भी विद्यार्थी पढ़े थे वो सिफ 70% कोर्स ही पढ़े थे तो इस साल 2021 और 22 के जो भी विद्यार्थी है वो भी 70% कोर्स पढ़ेंगे और क्या क्या आपके कोर्स मा आएंगे इसके और क्या क्या आपको पढ़ना है हर सब्जेक्ट में यह सारी चीजों को आप जाके सर्च कर सकते हैं या हम आपको description में link दे देंगे हमने पहले इस पर वीडियो बनाया है कि किस subject में कितने कौन कौन से chapter आपको पढ़ने और कौन कौन से नहीं पढ़ने या सारी चीजें आप पहले जा कर वहां से देख सकते हैं आगे देखिए दस्वा जो पॉइंट दिया गया है वो दिया गया है कि hands on activities एवं experience learning विधा को गडित एवं विशे में लागू किये जाने है तू सब्ताह में दो वादन निर्धायत किया जाना सुनिश्चित किया जाए यारमा जो पॉइंट है सेचडिक कतिविद्यों में जीवन कौसल सिच्छा एवं एकिश्वी सताब्दी कौसल की समावेश है तू सब्ताह में दो वादन निर्धायत किया जाना सुनिश्चित किया जाए विध्यार्थियों द्वारा library की समुच्चित उप्योग है तू प्रतिक सब्ताह में एक वादन निर्धायत किया जाना सुनिश्चित किया जाए तेरहवा जो दिया गया है वर्तमान सत्र में कच्छा नौवी की लिखित अर्धवासिक एवं वार्शिक परिच्छा प्रश्णपत्र के नए प्रारूप के अधार पर होगी देखिए प्रश्णपत्र का जो नया प्रारूप है नौवी और के जो भी छात्र है उनके लिए जो पेपर का पैटर्न है वो बदल दिया गया है यारी आपकी हाफ फियरली और एन्वल एक्जाम जो होते हैं उसका जो प्रारूप है वो बदल दिया गया है अब प्रश्णपत्र दो खंड में होंगे और प्रतम कंड में जो तीस प्रतिसत अंकों के बहुबिकल प्रश्ण होंगे और दूती खंड में जो होगा सत्तर प्रतिसत अंकों के वर्णात्मक आपके प्रश्ण होंगे यानि क्लास नाइन्थ का जो प्रश्ण पत्र होगा उसका प्रारूप बदला गया है क्वेश्चन पेपर का आपको पहले खंड में यानि जो पहला पार्ट होगा उसमें 30 प्रतिशत जो भी आपका पुडांक निर्धाइत होता है यानि 70 नंबर में आपका 30 प्रतिशत जो होगा वो बहुबिकल्पी प्रश्ण MCQ होंगे और 70 प्रतिशत वर्णात्मक प्रश्ण निर्धाइत होंगे चोदवाँ जो दिया गया है नर्देश अर्दवासिक परिच्छा मासिक सेक्षिक पंचांग के अनुसार 15 नंबर तक निर्धाइत पार्टिक्रम से ली जाएंगी यानि जो भी सैक्षिक पंचांग यानि एकेडमी कलेंडर जो भी दिया गया है वेवसाइट पर उसको आपको कंप्लीट करना है सिक्षकों को और अर्दवासिक परिच्छा जो होगी वो 15 नवंबर तक निर्धारित पार्टिक्रम से ली जाएगी यानि 15 नवंबर से आपके अर्दवासिक परिच्छाएं प्रारम हो जाएगी 15 निर्धेश दिया गया है कि प्रतेक मादमिक विद्याले में सिक्षक अभिभावक समेती की अर्दवार्सिक बद कच्छा नौ सौरी कच्छा दस एवं बारह एवं वार्सिक कच्छा नौ एवं ग्यारा परिच्छा के बाद बैठक आयोजित की जाए जिसमें विद्यार्तियों के सैच्छिक प्रगती पर विचार विमर्स किया जा सके यानि जो पीटियम है वो आपके अर्दवासिक परिछा के बाद और अर्शिक परिच्छा के बाद होना सुनिश्चित किया जाए और साथी जो भी विद्यार्थी के सैच्छिक प्रगती है उस पर भी विचायर विमस किया जाए 16 नंबर पॉइंट में ये दिया गया है कि खेल कूद NCC, स्काउटिंग, NSS एबं सांस्कृति साहितिक गतिवीजियों की रूप रेखा जुलाई मा में तियार कर सदनवार टीमों का चैन ओनलाइन माध्यम से किया जाए 17 पॉइंट में दिया गया है कि प्रतेक मा के प्रतेक सनिवार को विद्यार्थियों के सर्वांगिर विकास है तो गति विद्यों का आयोजन किया जाएगा यानि देखिए अभी सारे क्लासेज जो है वो सनिवार को बंद रहरी है तो किसले बंद रहरी है इसका भी जिक्र किया गया है कि प्रतेक मा के प्रतेक सनिवार को विद्यार्थियों के सर्वांगिर विकास यानि स्किल डेवलप्मेंट को ध्यान में रखते हुए बताया गया है कि मा के प्रतम सनिवार को आप क्या करेंगे दूतिय सनिवार को क्या करेंगे इसका भी जिक्र 17 नंबर पॉइंट में दिया गया है देखिए मा के प्रतम सनिवार को सदनवा सांस्कृतिक गतिविध्यों यानि नित्य, गीत, वादन, नाटक, चितरकला, आदी का आयोजन किया जाए यानि प्रतिक मा के प्रतिक सनिवार को विद्यार्थियों के सरवांगी विकास के लिए जो भी गतिविद्या आयुजित की गई है उसमें यह जिक्र है कि जो आपके महीने का पहला सनिवार होगा उसमें आपको डांस, सौंग, वादन ये सारी चीजों का आयोजन किया जाना चाहिए विद्याले की तरब से दूसरे सनिवार को खेल कुद अधारी सदनवार प्रतियों गिताएं आयोजित की जाएं भौतिक रूप से विद्याले खुलने की इस्थिती में यानि जब पूरी तरब से विद्याले खुल जाएगा तब प्रतियों महीने के दूसरे सनिवार को खेल कुद से सम्मंदित प् इम सुलेक आधी का सदनवार आयोजन किया जाए। उनकी अभिभावकों को भी सरसमे सुचित कर दिया जाए। अठारा पॉइंट में दिया गया है कि महलाओं एवं बालिकाओं की सुरच्छा सम्मान एवं स्वा अलंबन के लिए दिनांक 21 अगस्ट 2021 से दिशंबर 2021 तक संचालित मिसन सक्ती अभियान के त्रितिय चरण के कारेकरमों का संचालन किया जाए। उननीस नमबर निर्देश में दिया गया है कि विद्यार्थियों का स्वास्ते परिच्छन कराकर स्वास्ते कार्ड तियार कराया जाए। बीस नमबर में दिया गया है कि सदनवार खेल कोट प्रतियोगी ताएं सरो प्रत्थम विद्याले अस्तर पर आयोजित किया जाएं तत्पश्चाज जन्पन अस्तर पर मंडल अस्तर पर तथाराज्य अस्तर पर आयोजित कराई जाएं एवं प्रतियक अस्तर पर विजेता व के उपरां 30 मेर्ट की चर्चा एवं विद्यालियों में ओनलाइन या ओफलाइन माध्यों से निबंद पोश्टर एवं वाज विवात प्रतियोगिता करा कर विद्यार्थियों को जागरूप किया जाए। अपने प्रतियोग पंजिकृत विद्यार्थि से उनकी इमेल आईडी बनवाई जाए तथा उसके प्रयोग होती है तू उन्हें प्रसिच्चित किया जाए। विद्यार्थियों की प्रगति एवं प्रयासों की संबंद में। फीडबेक है तू इस्टुडेंट डायरी उपलब्द कराई जाए। प्रगति और प्रयास कितने हैं उसके संबंद में फीडबेक देते रहें इसके लिए उन्हें डायरी उपलब्द कराई जाए। 25 नंबर पॉइंट छूट गया था इसे भी हम जिक्र कर लेते हैं विद्याले में दिसंबर माह में विशेशग्यों के नित्रित्यों में। कच्छा 12 के विद्यार्थियों है तो केरियर काउंसलिंग सब्ता का आयोजन किया जाए। इस मारी का मतलब होता है जो पत्रिकाएं विद्याले की निकलती हैं उसमें जो आप छोटे छोटे लेक देते हैं या कविताएं देते हैं यह सारी शीजहें आप दे सकते हैं अपने विद्याले में और उससे आपकी पत्रिकाएं निकलेंगी आपकी विद्याले के द्वार और उसमें आपके लेक जो होंगे वे प्रकासित होंगे और उसके एक प्रती यूपी बोर्ट को भी देना है यानि विद्याले में कारिक करना है ताकि वो यूपी बोर्ट को दे सके अगला जो पॉइंट है उसमें दिया गया कि विद्यार्थियों के रिपोर्ट कार्ड में अर्धवार्सिक एवं वार्सिक परिच्छा के प्रापतांग अंकित किये जाएंगे तथा उसमें विद्यार्थी के स्वास्ति का विवरण भी अंकित होगा। विक्सित किया जाएं जसमें स्कूल इस्तर पर की जाने वाली गति विद्यों को समलेत किया जाएं। तो इतना ही आज के लिए आगे माहवार गति विद्या क्या क्या है किस महिने में किस चीज का आयोजन होगा ये सारी चीजों को हम आगे बताएंगे तब तक के लिए धन्यवाज जैहिंद महादेव।